हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to new video. So guys, आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ जो हमारी मारुति की स्विफ्ट डिज़ायर या स्विफ्ट जेड एक्स आई या जेड डी आई जो कार आती है उसके ब्रॉड साइज टायर के बारे में। तो चलिए वीडियो करते स्टार्ट, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। तो गाइस, इस चैनल पर जो भी जानकारी मिलेगी आपको सही मिलेगी, गलत नहीं, क्योंकि मैं टायर ट्रेड में ही काम करता हूँ तो मुझे पता है कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है। तो गाइस, आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हो कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है, तो मैं आपको उस टायर की वीडियो बनाकर डाल दूंगा और कमेंट बॉक्स में ही बता दूंगा कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इस टायर के बारे में क्या-क्या आपको फीचर्स मिलते हैं इसमें देखने के लिए और क्या-क्या आपको बेनिफिट मिलेंगे इस टायर से। तो सभी जानकारी मैं आपको इस टायर के बारे में इस वीडियो में बताऊँगा, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। अगर इसके मॉडल की बात करें तो मैं दिखा देता हूँ इसका जो मॉडल होता है। तो ये देख सकते हो गाइस, ये एम आर एफ परफंजा के नाम से ये टायर आता है गाइस। परफंजा जो टायर होता है लग्जरी गाड़ियों के लिए बनाया है कंपनी ने, तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। इसका साइज है एक सौ पचानवे साठ आर पंद्रह, जो कि हमारी मारुति की स्विफ्ट या डिज़ायर जेड एक्स आई या जेड डी आई जो कार आती है उसका ब्रॉड साइज टायर होता है। उसका जो ओरिजिनल साइज होता है एक सौ पिचासी पैंसठ आर पंद्रह होता है, और ये 88 बी रीडिंग का टायर होता है गाइस। बी जो होती है हमारी हाई स्पीड रीडिंग होती है, यानी कि 240 की स्पीड रीडिंग होती है, और 88 जो होती है हमारी लोडिंग कैपेसिटी होती है, यानी कि इसकी जो लोडिंग कैपेसिटी है 560 के जी एस होती है। और ये देख सकते हो गाइस, ये ट्यूबलेस टायर होता है, और ये आउटसाइड और इनसाइड वाला टायर होता है। ये वाली जो साइड है मैं दिखा देता हूँ आपको, ये बाहर की तरफ रहती है, और ये वाली जो साइड है हमारी अंदर की तरफ रहती है। ये देख सकते हो गाइस, ये इनसाइड, तो इसके जो ब्लॉक्स हैं इसकी साइड के इनसाइड वाली के, यानी कि एक छोटा ब्लॉक्स है और एक बड़ा ब्लॉक्स है। और ये वाली जो साइड है हमारी बाहर की तरफ रहती है, इसमें एक गैपिंग है और बड़ा ब्लॉक्स है। तो इससे क्या होता है कि अगर हमारी गाड़ी बरसात के मौसम में या पानी में या कीचड़ में चलती है तो कभी भी ये पानी को बाहर की तरफ नहीं अंदर की तरफ खींचता है। तो इससे क्या है कि जो हमारी गाड़ी की साइडों में कीचड़ वगैरह लग जाता है तो वो नहीं लगता है इस टायर से। और ये देख सकते हो गाइस, ये स्टील बेल्टेड रेडियल टायर होता है। इसके जो अंदर होते हैं लोहे के तार होते हैं स्टील बेल्टेड। इसका मैक्सिमम लोड है 560 के जी एस और मैक्सिमम प्रेशर है 350 के पी ए। और ट्रेड है इसकी 2 प्लाई पॉलिस्टर, साइड वॉल भी इसकी 2 प्लाई पॉलिस्टर और 2 प्लाई स्टील और 1 प्लाई लाइलॉन। तो गाइस इसकी जो साइड वॉल होती है स्ट्रॉन्ग होती है एंड कंफर्ट भी होती है। और एंड गाइस अगर इसके पैटर्न की बात करें तो मैं दिखा देता हूँ इसका जो पैटर्न होता है गाइस। तो ये देख सकते हो गाइस, काफ़ी अच्छा खूबसूरत पैटर्न है एंड रबड़ क्वालिटी भी इसकी बेस्ट है और है तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो।
ये देख सकते हो गाइस, ये एम आर एफ परफंजा के नाम से ये टायर आता है गाइस। परफंजा जो टायर होता है अच्छा टायर होता है और एक क्लास अपार्ट यानी कि सबसे अलग होता है ये टायर। और ये देखिए गाइस, ये लो नॉइस यानी कि इसमें साउंड वगैरह भी नहीं आती है और ये सॉफ्टनेस टायर होता है। और ये देख सकते हो गाइस, राइट कंफर्ट यानी कि कंफर्ट भी होता है और और बेट एंड ड्राई यानी कि बरसात के मौसम में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और हाई स्पीड स्टेबिलिटी यानी कि इसकी जो स्टेबिलिटी है हाई स्पीड रनिंग वाला टायर होता है तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। एंड गाइस अगर इसकी वारंटी की बात करें तो इसकी वारंटी सिक्स ईयर वारंटी होती है मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की, जैसे कि साइड से क्रैक हो जाता है या बबल कर जाता है तो उसकी वारंटी में आता है ये टायर। या फिर आपकी गाड़ी तेज़ स्पीड से चलती है, अचानक में गड्ढे में या ब्रेकर पर चढ़ जाती है और जो अंदर से रिम से जो टच होकर कट जाता है तो उसकी भी वारंटी में आता है ये टायर। तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। एंड गाइस अगर इसके किलोमीटर सर्विस की बात करें तो ये नब्बे हज़ार किलोमीटर आपको सर्विस देगा। शर्त यह है कि हर पाँच हज़ार किलोमीटर चलने के बाद जो हमारा व्हील बैलेंसिंग एंड अलाइनमेंट जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है हमारी टायर की लाइफ बढ़ाने के लिए। अगर आपका wheel balancing and alignment proper रहता है तो ये नब्बे हज़ार किलोमीटर गारंटी से सर्विस देगा। तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। एंड गाइस माइलेज में भी अच्छा है, जो आपकी गाड़ी का जो फ्यूल होता है उसमें ही बचत होगी इस टायर से, तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। एंड गाइस एम आर एफ परफंजा जो टायर होता है लग्जरी गाड़ियों के लिए बनाया है कंपनी ने, जैसे बी एम डब्ल्यू, ऑडी, मर्सिडीज, तो उन गाड़ियों के लिए बनाया है कंपनी ने। तो गाइस आप इस टायर को डलवा सकते हो, बहुत ही बेस्ट टायर है। अगर आपके पास जो मारुति की स्विफ्ट या डिज़ायर ZXI या ZDI जो कार आती है उसके लिए बहुत ही बेस्ट टायर है। और ये ब्रॉड साइज टायर होता है यानी कि चौड़ा होता है ये टायर, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस टायर से। कट रेजिस्टेंट यानी कटिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस टायर से। और सुपीरियर ड्राइविंग यानी कि ड्राइविंग में भी अच्छा है और सुपीरियर ब्रेकिंग यानी कि ब्रेकिंग भी अच्छी आएगी इस टायर से, तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो प्लीज़ चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक कर देना। और कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हो कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है, तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।